काम्याबी की कहानी सुनेंगे एक और बिजनिसमेन की जुबानी जी हाँ, स्वागत है आप सभी का हमारे खास कारिक्रम कहानी काम्याबी की में और मैं हूँ आपके साथ ने हमालिया तो किस तरीके से शुने से शिखर तक का सफर तै किया जाए किस तरीके से तमाम समस्याओं का तमाम परिशानियों का सामना किया जाए आज जानेंगे एक और बिजनिसमेन से तो आज की इस खास कारिक्रम में विपिन खना हमारे साथ है तो अव्नफान लगन होना करने के लिए तो जिंद्गी में तरक्ष के लिए अगर आपका लगन नहीं थो तरक्ष के नहीं मिलती तो विपूं जी जब शिरुवाथ कि आपने क्योंकि जब हम बच्चे होते हैं फिर बड़े होते हैं पढ़ते हैं लिखते हैं बहुत सारे सपने होते हैं सोचते हैं बड़ा होकर ये बनूगा बड़ा होकर इस फिल में जाओंगा तो क्या शुरू से ही आपने सोचा था कि आप बिजनसमेन बनेंगे व्यापार करेंगे अब जो फादर थे वो बिजनस में थे शुरू से और जब पार्टिशन हुआ हिंदुस्तान पाकिस्तान का 48 में तो तब उन्हें एक ट्रांसपोर बनाई जैपूर गोर्डन ट्रांसपोर कंपनी उसके बाद से फादर की डेत होने के बाद से भी और आज तक भी वो कंपनी हम हमारा एक ग्रूप है वो ग्रूप के अंदे चल रहा है और तब से लेकर आज तक चलते ही आ रहे हैं तो विपन जी हमारे दरशकों को बताईए कि आखिर क्या बिजनस है आपका और कहां से अपने शुरूआत कि और आज कहां तक आप पहुंच चुके हैं मैं तो जब नैं मैं एक रिजोट बनाया हुआ है राजेव रिजोट के नाम से जो नैंटी-थृ में मैंने खुद बनाया है आपने हां मैं मेरे मेनद से समझो मेरी लगन से समझो या किसी भी उसे आप समझे जब आदमी मेनद करता है तो शिकर पर पहुंचता ही कि आपकी मेहनत का नतीजा है कि यहां तक आप पहुंच पाए हैं लेकिन जुस तरीके से आपने बताए कि शुरुआत आपने की आपने रिजॉर्ट बनवाया खुद की मेहनत से वह काम किया है तो कुछ भी करने के लिए मुझे लगता है बहुत सारी कई बार परिशानिया भ परिशानिया आई आपके सामने तो आपने उन चीजों को बहुत जादा खुद पर प्रेशर डालने नहीं दिया या दबाव कहें कि बढ़ने मैं अपनी जिन्दकी में अपने उपर प्रेशर डालने नहीं डालता ही नहीं जो काम मुझे करना है वो करना है बस मेरी मेरा काम मैं है लगन, मेerto in पशिंडे पर मेरा ध्यान रहता है। कि दूसरा जो आडमी भी किसी इस पर सोचेगा कि मैं कॉं करूं और मुझे फल मिले। मैंने कभी पाल की इच्छा नहीं रखी है। क्कि अगर मैं और दो मैंकि दिते च्छा में सरह Beyond क्योंकि मेरी इच्छा जब पूरी नहीं होगी, तो मैं आपने आपको फेलियर समझें, इसलिए मैंने कभी इच्छा रखी नहीं, बट बगवान जो है उसी को फल देता है, जो मेहनत से लगा रहा है अगर आप मेहनत करेंगे तभी आपको फल मिलेगा, बले ही देरी से मिले पर मिलेगा जरूर, जी, तो जिस तरीके से अब आपने बताए कि रिजॉर्ट है अलग-अलग और बहुत मेहनत की, यहां तक पहुंचे हैं आप, परिवार वालों की अगर बात की जाए, तो पारिव पारिक माहोल कैसा है इन चीज़ों को लिए, हमारे परिवार बिद्कुल ठीक है, फस्कलास है, परिवार का सेवक सही सब कुछ होता है, बीवी मेरी निराज तक मुझे रोका नहीं किसी काम से, बच्चों नक भी रोका नहीं, बच्चे मेरे साथ हैं, और वो भी काम करते है विपिन जी जब किसी बिजनिस की शुरुवात की जाती है, तो ऐसा होता है कि उसके लिए समय निकालना बहुत ज़्यादा जरूरी होता है, क्योंकि टाइम देंगे तभी चीज़े स्मूदली हो पाएंगा, कहें कि जो सोचा है वो हो पाएगा, तो बिजनिस के साथ-साथ परिवार को जो आपका समय चाहिए था, उन दोनों चीज़ों को कैसे मैनेज किया आप? विपिन जी, जितने भी हमारे दर्शक हैं, उन्हें बताईए, as a businessman, आप व्यापारी हैं और आपके सामने तमाम वो चीज़े आती हैं, जो और लोगों के सामने भी आती होंगी, तो कई बार ऐसे होता है कि परिस्थितियां जो होती है, विपरीत हो जाती है, चाहे पैसे को लेकर बात कर ले जाए, क्योंकि बिजनेस शुरू करने के लिए या उसे चलाने के लिए investment बहुत ज्यादा जरूरी होती है, तो वो जब आपका समय था, आपने बिजनेस के शुरुवात की, तो क्या वो परिशानिया आपके सामने भी आई, और अगर आई, तो किस तरीके स आपने उन्हें टैकल की? बिजनेस में व्यापारी देखे हैं, जो व्यापार करने के साथ-साथ समाज सेवा करने में भी इच्छुक होते हैं, और उन्हें लगता है कि समाज सेवा भी करनी चाहिए, जिससे की समाज का कुछ भला हो पाए, क्या आप यसे शौक रखते हैं? अगर आप समाज सेवा भी किसी जगा भी आपने किसी भी परोग्राम में तो उसमें जाना ही पड़ता है, बगार समाज के तो तरक्की नहीं हो सकती हैं. आपके रिजॉट हैं, अलग-अलग होटेल हैं और आज कि अगर बात की जाए तो कॉम्पिटीशन हर जगा है, वो कोई भी फिल्ड हो, वो कोई भी क्षेत्र हो, वो बिजनिस ही क्यों ना हो, तो आज आप आपके साथ भी बहुत ऐसे कॉम्पिटीशन आपके सामने होंगे तो किसे आप कॉम्पिटीशन समझते हैं अपना, जिके मैंने तो जिनकी में कॉम्पिटीशन किसी को समझा नहीं है, जब मैंने रिजॉट बनाया था, ने ने टी स्री में, तब यहां 25-30 किलोमेटर पे कोई होटल नहीं था, आज की डेट पे यहां पे हट डाही किलोमेट पे एक होटल है, तो कम्पिटीशन तो सबकर जितना मार्किट बनेगी, जितने लोग आएंगे, उतना कम्पिटीशन होगा, उतना लोगों को पता लगेगा, कहां अच्छा है, लोगों को जगा मिननी चाहिए, आपनी अपनी होती है, लेकिन लोग आपके होटेल में आए, आपके रिजॉर्ट में आए, इसके लिए क्या अलग यहां पर सुविधाय लोगों को मिलती है, क्योंकि आजकर हर जगा फैसलिटीश बहुत ज़ादा दी जाती है, आपका होटेल, आपका रिजॉर्ट किस तरीके से अलग है, लाउंस है हमारे पास, बिलियर टेबल है, ट खना साब तो घरवारा माहोल देने की कोशिश आपकी तरफ से की जाती है, बहुत कॉंप्लिकेटीड क्वेशन मैं पूछने वाली हूँ आपसे, as a businessman, सिरफ कमाना आपकी प्रायर्टी है, या फिर जो आपके ग्राहक है, जो आपके customer है, उन तक सुविधाय जादा उने मिल करते हैं, बगर जो मेनत करके कमाने में या लोगों की सेवा करने में यहां पर हमें, मुझे खुशी ताब हो दे कि मेरा customer खुश जाना चाहिए, ताकि नराही ना हो, अगर कोई किसी वज़ा से, देखे, दुनिया में हर किसम का आदमी है, हर आदमी खुश नहीं हो सकता, कि इसी से भी, आप अपना परिवार ले लिए, उसमें भी कोई खुश नहीं रहा सकता, सारे के सारे को या को एक ना एक चलता रहता है, थोड़ा बहुत, बिल्कुल यह परिवर्तर है, संसार का नियम है, खना साहब जिस तरीके से आपने पिता जी आपने बताए कि पिता जी चलाया है, बड़ा किया है, तो जो खुद के बच्चे है, क्या उन्हें भी बिजनस में ही आपने आगे इस बिजनस को बढ़ाने के लिए कहा है, या उन्हें छूट है, आजजादी है वो जो करना चाहिए, उन्हें छूट है बिल्कुल, मेरा एक लड़का, वो जैबर करता है, अभी भी अपना डेजट सिफारी भी बरता है, वो बाकी जितनी रहेत होती है उसमें इंडिया में जहां भी रहेत होती है, और उसमें भाग लेता है, उसको बढ़ाने की आप कोई भी काम करो, अगर उसको लगन से करो, यह नहीं कि बच्चों को पूरी छूट दी गई है खना साहब की तरव से जैसे उन्हें चूट दी गई थी बावजुद इसके उन्होंने अपना बिजनेस चलाया उसे आगे बढ़ाया और आज वो यहां पर पहुंच गए हैं कि अगर काम्याब बिजनेसमेन की गिंती की जाए तो खना साहब का भी नाम उसमें है तो कि क्या कुछ खास रहा इस पूरी कहानी में वो आपको बताएंगे इस छोटे से ब्रेक के बाद ब्रेक के बाद आप सबीकर स्वागत है हमारे खास कारिकरम कहानी काम्याबी की में जिसमें आज हमारे साथ विपन कना जी है और उनसे हम जान रहे हैं कि किस तरीके से काम्याब हो सकते हैं काम्याबी का क्या मूल मंत्र हो सकता है वो भी आपको बताएंगे लेकिन जिस तरीके से आपने बताये कि resort है और जब आपने उसके शुरुवात की थी तो आज पास दूर तक जहां तक नज़र जाए नहीं कोई और resort था तब आपने इसके शुरुवात की लेकिन इसी में क्यों? आप किसी और में भी बिजनेस कर सकते थे, किसी और फिल्ड में भी यही फिल्ड क्यों चूज किया थे? हमें पता चला है कि? जब आपने इसकी शुरुआत की तो इंटीरियर आपने कहीं और से रिजाइन नहीं किया, खुद हर चीज आपकी तरफ से की? सब कुछ अपना ही है, मैंने अपने आपी सारा इसको बनवाया हुआ है, और कोई ठेके पे नहीं बनवाया है, डेली बेजिस पे मैंने इसको बनवाया हुआ है, और उसी इसाफ से आज भी काम चल रहा है, एक्टी नाइन से लेके और आज तक राज मिस्ट्री काम करी रहा है मतलब कह सकते हैं आपके काम के साथ आपका मन भी जुड़ा है आपका दिल भी जुड़ा है यानि कि जो आपका जुनून था जो आपका पैशन था उसे आपने प्रोफेशन बना जी मेरा आज भी जुनून है काम करने का कि काम करते रहना चाहिए आत्मी जब तक जान है जब तक काम करते रहना चाहिए अब जब शुरुवात की होगी तो उस वक्त उम्र बहुत कम रही होगी तो जोश बहुत ज्यादा होगा काम करने का और जब जुनून हो तो जोश और जब अनुभव भी बढ़ रहा है उम्र भी बढ़ रही है अब जोश और जोजबा कितना है अब तो बच्चे देखते हैं मेरा तो आज भी जुनूर ने काम करने का मैं तो रोज एक काम करना चाहिए मतलब काम करते रहेंगे तो जिंदा रहेंगे अगर आप गर पे बैट गे मैं दर्शुक्त को बताना चाहूंगे कि खना साब रोजाना करीब 200 किलोमेटर का सफर तै करते हैं और अपना काम खुद करना पसंद करते हैं भले ही बच्चों ने जिम्मेवारी संभाली हो बावजुद इसके वो सबी चीजों का ध्यान रखते हैं ख्याल रखते हैं अप अब फेस कर लेते हो तो सब्वी ठीक है आपको उसको फेस करना आना चाहिए कई बगर आद्मी कहीं नहीं अड़ भी जाता है पर उसमें से निकलना आना चाहिए तो मैं निकल जाता हूं खना साथ क्या बिजनिस को और आगे बढ़ाना या और ज्यादा बढ़ाने की इच्छा या तमना है अपने काम सुबह से लेकर शाम तक काम करता हूं गर में बैठके न कोई काम नहीं करता है अगे और क्या सोचा है क्योंकि आप बिजनिस भी फल फूल चुका है बढ़ा लिया जितना बढ़ाना है और बच्छों ने भी जिमेवारिये संभाल ली है अब आगे क्या सोच रखते हैं मेरी सोच तो होई है कि काम चलता रहे, बड़िया काम मेन्थ करता रहना हो टो चाहिए मेरे को, بस बच्चों को मेन्थ वे कहता रहत हूं वो गते हैं पापा आप कर सकते है यतना काम हम नहीं कर सकते है उनका और मेरे में बड़ा फ़र कह fils लेकिन ठंडर साइब जुनून आप के अब भी है। जटभा आप में अब भी है बार बार आप एक चीज को दोहरा रहे हैं कि जब तक जीवन है तब तक काम करूँगा और काम करना मेरा शौंक है लेकिन जो हमारे युवा हैं जो कई बार समझ नहीं पाते कि किस स्टेज पर वो हैं क्या सिचुएशन उनके सामने है क्योंकि कई बार विपरीत परिस्थियां में दोबारा दोहराओंगी कि उनका सामना नहीं कर पाते हैं उन युवाओं को इन परिस्थियों से बाहर निकलने के लिए क्या आप कहें हैं तो सभी बच्चों को या अपने साथियों को जितने भी हैं सब को एक ही बात क्याता हूं कि आप काम की तरफ दो काम को देखो काम से बढ़िया कोई चीज नहीं है आपका मन भी लगा रहेगा आपका टाइम भी पास होगा और अराम से चैन की नीद भी आप सोएंगे मैं आज की डेट में भी ऐसी लाइव लोगों की है जो रात बर जागते हैं मैं नो वजे सोता हूं रात को और सुबह साढ़े चार पाँ बजे उड़ चाता हूं खना ऐसी के साथ आपके जीवन के बारे में और दीपली हम जाना चाहेंगे अपनी शादी के बारे में कुछ बताईए जब college studies आपने complete की हमने सुना है उस समय में आपने love marriage की थी जो की बहुत कम होती थी और बहुत ही कम देखनेया सुद्डे में मिलता है जी है कॉलेज में पढ़ते थे दमाग में आ गया तो साथ लग गए और गरवन ने मना किया था पर उसका बाप भी जाँ होना होता वहीं होती है किसमत वहीं थी तो वहीं होनी थी जो करना है जो ठान लिया करने का वो शुरू से ही था चाहे वो बिजनेस है चाहे वो शादी है चाहे वो कुछ पाने की चाहे वो आज भी है जिसको जो मन में आता है वो मैं करता हूँ तो दूरान की ये बात है जब बहुत कम love marriages सुनने को मिलती थी और बहुत ही कम हुआ करती थी यानि कि घर वाले ही ऐसा भी मैंने सुना है कि लड़का लड़की शादी के बाद ही एक दूसरे को देख पाते थे उस दूरान आपने love marriage जी हाँ, जीवक्त तरीके फल मिलेगा भले ही देरी से मिले तो काम्याबी की इस कहानी में आज का सफर आपने जाना विपिन करना जी का किस तरीके से उन्होंने बहुत ही स्मूदली और बहुत ही आसानी से अपने सफर को तै किया और आज वो काम्याबी के उस शिखर पर पहुँच गए हैं जहां पर उ झाल